Good evening student, चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं और आज न्यूमेरिकल मेथड का ये सेकंड नंबर लेक्चर होगा। स्टूडेंट, पिछले क्लासेस में हमने सीखा था, हमने जाना था कि न्यूमेरिकल मेथड क्या होता है और सबसे बेसिक बात जो हमने ये सीखा था कि भाई नंबर जो होते हैं दो तरीके के होते हैं। एक नंबर जो एकदम पर एब्सोल्युटली एग्जैक्ट हो, जिसे हम क्या बोलते हैं, एग्जैक्ट नंबर, और दूसरा क्या होता है, एब्सोल्यूट नंबर। याद है? तो ये बात जो है हम लोग लास्ट क्लास में समझ चुके थे। कोई एक स्टूडेंट है जो रेज हैंड कर रहे हैं, रेशमा कुमारी। क्यों रेज हैंड कर रहे हैं रेशमा? अभी तो हम कुछ शुरू भी नहीं किए तो डाउट कहाँ से हो गया आपको, बताइए। चलिए कोई बात नहीं, वापस आते हैं टॉपिक पे। हमने लास्ट के लेक्चर्स में क्या पढ़ा था? हमने लास्ट के लेक्चर्स में पढ़ा था भाई कि न्यूमेरिकल मेथड का क्या यूजेज है, क्या जरूरत था भाई, न्यूमेरिकल मेथड में क्या क्या पढ़ेंगे। और हमने सीखा था कि नंबर दो तरह के होते हैं, एग्जैक्ट नंबर और अप्रोक्सीमेट नंबर। और सबसे इंपॉर्टेंट हमने सीखा था कि किसी भी नंबर के सिग्निफिकेंट डिजिट का क्या मतलब होता है। सिग्निफिकेंट डिजिट काउंट करने के लिए कुछ होमवर्क दिए थे, आप सही बच्चों ने होमवर्क बनाया है, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन हम एक रिवीजन के साथ क्लास को आगे बढ़ाते हैं। आज इसी कड़ी में हम बात करेंगे कि भाई एरर्स क्या होता है, टाइप्स ऑफ एरर क्या होता है, राउंडिंग ऑफ क्या होता है, एरर को रिप्रेजेंट करने के कितने तरीके होते हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस करने हैं आज, ठीक है, बहुत सारे टॉपिक डिस्कस करने हैं। पहले एक क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं। मान लीजिए स्टूडेंट कि 1.00021 इस तरीके से अगर कोई एक नंबर हो, अच्छा और भी मान लीजिए 00 हो, तो इसमें कितने सिग्निफिकेंट डिजिट हैं आप लोग कमेंट करके बताइए। और सबका अगर सही आता है तो आगे बढ़ेंगे हम लोग। सिग्निफिकेंट डिजिट जो है यहाँ पे, सिग्निफिकेंट फिगर बोलिए चाहे डिजिट बोलिए, कितने हैं बताइए जल्दी से कमेंट करके। इसमें कितने सिग्निफिकेंट डिजिट है कमेंट करके बताइए। इसके बाद हम लोग टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे। कोई बात नहीं मिताली, चलिए ठीक है, यहाँ पे आइए वापस से। सबका सबसे पहले खुशी का आया है, सबसे पहले जो जवाब है वो सबसे इंपॉर्टेंट भी है खुशी का, उसके बाद सुभोजीत का आया है, फिर रंगलाल रवानी, और बाकी बच्चों क्यों नहीं आया। खुशी सिन्हा का आया है 6, अजीत कुमार का है 8 और प्रिया कुमारी का भी 8 आया है, बाकी सबका 6 आ रहा है। अब जो दो बच्चों का जो 8 आ रहा है, आप लोग शायद पिछले क्लास का होमवर्क नहीं शेयर किए हैं, पक्का होमवर्क शेयर नहीं किए होंगे आप लोग। हम लास्ट क्लास में बताए थे क्या होता है जी कि अगर डेसिमल वाला नंबर हो तो फर्स्ट नॉन जीरो से लास्ट नॉन जीरो तक काउंट करते हैं, डेसिमल वाला नंबर हो तब। तो फर्स्ट नॉन जीरो यहाँ पे है, लास्ट नॉन जीरो यहाँ पे है, 1 2 3 4 5 6, सिर्फ इसका सिग्निफिकेंट डिजिट जो होगा वो क्या होगा, तो टोटल 6 को सिग्निफिकेंट डिजिट होगा। उम्मीद है कि समझ में आ रहा होगा। तबरेज आलम और कुछ कुछ बच्चे जो हैं जिनका गलत है, अजीत कुमार, एमडी शाहिद, प्रिया कुमारी, नहीं एमडी शाहिद का सही है, अजीत कुमार, प्रिया कुमारी और तबरेज आलम, ये चार बच्चों का, तीन बच्चों का गलत है। तो समझ पा रहे हैं ये सब प्रीवियस क्लास भाई देखिए आप लोग, नहीं देखेंगे तो मजा नहीं आएगा, नहीं समझ में आएगा। आज के क्लास में ना हम लोग बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, rounding off of a number. ये क्या होता है राउंडिंग ऑफ, लिखना नहीं है अभी, ठीक है ना, अभी लिखना नहीं है, बहुत प्रेम से लिखवाएंगे आपको, नोट्स में लिखवाएंगे, सारी बातें समझाएंगे।
सबसे पहले तो हम आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं, एक जनरल सिनेरियो जो हम लोग डेली लाइफ में बड़ा अक्सर देखते रहते भी होंगे। अच्छा, आप मान लीजिए कि ऐसा सपोज कर लीजिए कि कोई फल है, कोई सब्जी है, मान लीजिए सब्जी है कोई, और 26 रुपये, ऐसा फिर मान लेते हैं कि ऐसा मान लीजिए कि 9 रुपये 20 पैसे पर केजी दे रहा है वो, 9 रुपये 20 पैसे, ठीक है ना, 9 रुपये 20 पैसा पर केजी है। तो आप क्या बोलेंगे कि भाई ऐसा करिए ना, पूरा पूरा राउंड फिगर लगा दीजिए। ऐसा सुने हैं क्या आप लोग? अच्छा, मान लीजिए इसको थोड़ा सा और सिंपल करते हैं। मान लीजिए कहीं कहीं पे 12 रुपये पर केजी होता था, है ना, 12 रुपये केजी कोई सब्जी बिक रहा है मान लीजिए, तो आप क्या बोलेंगे कि भाई पूरा पूरा राउंड फिगर लगा दीजिए, है ना। तो यही बात आता है राउंडिंग ऑफ, है ना। जैसे यहाँ पे 9 रुपये 20 पैसे था, तो हम क्या बोलेंगे, अरे 20 पैसा क्या लीजिएगा, पूरा पूरा लीजिए ना, राउंड फिगर कर दीजिए। याद है राउंड फिगर हम लोग सुने थे, राउंड फिगर में दे देंगे, है ना। मान लीजिए कहीं पे 520 रुपये, 520 रुपये मतलब कलेक्ट हो रहा है, तो क्या बोलेगा, अरे हम राउंड फिगर में दे देंगे 500। तो वही चीज़ कहलाता है राउंडिंग ऑफ। मतलब जी जैसे कि पाई का वैल्यू कितना होता है, पाई का वैल्यू तो होता है 3.14159 समथिंग, और भी कुछ कुछ होगा, देख लीजिएगा आप लोग। तो पाई का वैल्यू तो खूब सारा होता है, लेकिन अगर हम बोले कि इसको जो है सिर्फ 3 ही डिजिट तक लिखिए, 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक, तो 1 यहाँ, 2 यहाँ, 3 यहाँ, 3 सिग्निफिकेंट फिगर यही हो जाएगा। तो अगर आपको 3 ही तक लिखना है तो ये सबको काट के हटाना पड़ेगा, मतलब राउंड ऑफ करना पड़ेगा, काटना पड़ेगा। इसी प्रोसेस को भाई जैसे वहां पे 12 रुपए को हम राउंड ऑफ करके 10 रुपए कर दिए थे, 9 रुपए 20 पैसे को राउंड ऑफ करके 9 रुपए कर दिए थे, उसी तरीके से अगर आपको यहाँ पे अब मैथमेटिकली बात करते हैं कि अगर ये कोई पाई का वैल्यू है या कोई नंबर है सिंपली, तो अगर बोला जाए कि इसको 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करिए, तो किधर से काउंट करते हैं, 1 2 3 हो गया, 3 सिग्निफिकेंट फिगर, यहाँ तक राउंड ऑफ करिए, राउंड ऑफ करिए मतलब यहाँ तक लिखिए, बाकी काटिए। तो इसको जब हम हटाएंगे तो 3.14 लिख देंगे, याद है, तो भाई बाकी सब हटा दिए, इसको अप्रॉक्स करके लिख दिए, तो ये हो गया मान लीजिए एग्जैक्ट नंबर, तो ये हो गया ट्रू, इसका अप्रॉक्सीमेट नंबर कि इसको अप्रॉक्स करके लिख दिए है। इसी को जो नंबर को काट के हटाना होता है उसी को बोलते हैं राउंडिंग ऑफ, कि नंबर को राउंड ऑफ कर रहे हैं, राउंड ऑफ या राउंडिंग ऑफ। ठीक, एक चलिए क्वेश्चन करते हैं हम यहाँ पे। जैसे ये बच्चे, सब बच्चों को पता ही होगा, एक बार फिर से सुनिए, उसके बाद बहुत प्रॉपर वे में डेफिनेशन भी लिखेंगे स्टूडेंट, बहुत अच्छे से आगे काम करेंगे, लेकिन पहले क्वेश्चन का आंसर करिए आप लोग। मान लीजिए कहीं पे लिखा हुआ है 3.19129 लिखा हुआ है, ऐसे लिखा हुआ है 3.129। आपको बोला गया इस नंबर को 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करिए, 3 3 ओनली 3। तो कैसे करिएगा, 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ कैसे होगा? चलिए थोड़ा सा इसको कम कर देते हैं। तो 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ कैसे होगा जी? 3 सिग्निफिकेंट फिगर कहाँ से काउंट करेंगे, ये सब भी सीखना है, यही सब तो लिखेंगे अभी। 1 2 3, 3 सिग्निफिकेंट फिगर यहीं तक हो गया। जब आप इसको लिखने जाइएगा तो आप देखिए क्या लिखेंगे पता है, 3.1, और ये 2 नहीं लिखेंगे क्योंकि देखिए ना 2 का तो भाई इसके बाद जो है ना लगभग 5 से ऊपर है, लगभग अप्रॉक्स। इसको अगर राउंड ऑफ करेंगे तो जैसे कि अगर हम आपसे बोल दें मान लीजिए कि कहीं पे किसी को पैसा देना हो रहा होगा, इसको ऐसे समझिए कि मान लीजिए किसी से आपके पैसे बाकी हैं 190 रुपये, 190 रुपये आपको लेने हैं। आप अगर राउंड ऑफ करने का मौका मिलेगा तो क्या आप इसको राउंड ऑफ करके 100 बना दीजिएगा? नहीं बनाइएगा। राउंड ऑफ क्या करिएगा आप राउंड ऑफ करके बोलेगा अरे अच्छा है राउंड ऑफ करके 200 रुपये दे दो, यही ना बोलिएगा। मतलब समझ रहे हैं कि अगर 50 से हाफ से अगर ऊपर रहने लगा तो ऊपर तरफ वाला राउंड ऑफ कर देंगे, और अगर उससे नीचे आया तो नीचे तरफ वाला राउंड ऑफ कर देंगे। मेरी बात को समझिए, अगर मान लीजिए किसी से कर्ज आपको है कि 120 रुपये लेने हैं, तो आपको बोल सकता है कि अरे भाई राउंड ऑफ ले लो, तो इस केस में राउंड ऑफ कितना होगा, 100 रुपये कम कर दिए हमने। अगर यही चीज़ आपका रहता है कि 180 रुपये रहता तो आप बोलते कि राउंड ऑफ में दे दो ना 200 रुपये, मतलब 50 से नीचे एग्जैक्ट वही रह जाता। यहाँ 50 से नीचे है तो नीचे वाला राउंड ऑफ हो जाएगा, ऊपर तो वैसे। तो वही हम बताना चाह रहे हैं, रूल भी समझाएंगे आपको, बस ये तो जो बेसिक सा आइडिया दे रहे थे जनरल लाइफ में जो हम लोग यूज करते हैं उसको समझा रहे थे आपको, रूल भी समझाएंगे। तो 3.129 अगर है, अगर बोल जाएगा इसको 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करिए, इसीलिए पढ़े थे सिग्निफिकेंट फिगर, तो क्या होगा 1 2 3, तो क्या होगा 3.1 और ये 9 5 से अधिक है ना, तो क्या होगा 3.12 नहीं होगा, 3 होगा। तो this is correct up to 3 significant figure. तो ये हो गया राउंड ऑफ। अब रूल बताएंगे कि कब बढ़ता है, जैसे 2 से 3 हो गया कब, 2 का 2 ही कब रहेगा, है ना, ये सारा रूल समझाएंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपको राउंडिंग ऑफ जो क्या होता है, राउंडिंग ऑफ ये जो वर्ड है आपको समझ में आएगा, एग्जाम में आ सकता है। फर्स्ट चैप्टर जो है ना थोड़ा सा डेफिनेशन बेस्ड भी है कि बोल देगा डिफाइन राउंडिंग ऑफ, और उसके बाद वो क्वेश्चन देगा, बोलेगा इसको 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करिए, ऐसे बोल देगा। समझ में आया एक बार कमेंट करके बताइए, जल्दी से डेफिनेशन लिखेंगे हम लोग अब। चलिए बता दिए सब लोग। 3.13, कुछ लोग का आ रहा है 3.14 संगीता शर्मा का, कैसे भाई? चलिए ठीक है। तो अब स्टूडेंट हमारा जो पहला क्वेश्चन है, सॉरी पहला जो हमारा टॉपिक होता है वो यही है कि राउंडिंग ऑफ है क्या। इसको जो हम लोग समझे उसी को पेपर पेन पे डिफाइन कर देंगे, कॉपी में लिखेंगे इसको हम लोग। लिखिए आप लोग राउंडिंग ऑफ। राउंडिंग ऑफ क्या है जी? तो राउंडिंग ऑफ मीन्स कि नंबर को क्या करना होता है, दूसरे वैल्यू में लिखना जहां पे कुछ डेसिमल प्लेसेस तक करेक्ट हो। तो लिखिए rounding off means a number made, rounding off means Off means a number is made, a number is made simpler and a number is made simpler and easier to use, easier to use, ठीक है, easier to use during calculation, during representation और कैलकुलेशन, और कैलकुलेशन। आपको याद है कि पाई का तो भाई बहुत सारा वैल्यू तक उसको फाइंड आउट किया गया है। ये जो पाई है, पाई का जो है बहुत सारा एकदम करते जाइए करते जाइए 3.14 समथिंग समथिंग समथिंग, कभी खत्म ही नहीं हुआ है ये, अभी भी इसके वैल्यूज निकाले जा रहे हैं। तो हमारे पास उतना पेन पेपर है क्या कि आप एक ही वैल्यू को उतना लिखते जाइए? तो हमारे पास क्या है, लिमिटेशंस है, पेपर का लिमिटेशन है, रिप्रेजेंट करने का लिमिटेशंस है, और अगर पाई का उतना बड़ा वैल्यू दे दिएगा तो उसको मल्टीप्लाई कैसे करिएगा, गुना कैसे करिएगा, कैलकुलेशन में भी दिक्कत होगा। तो राउंडिंग ऑफ का मतलब होता है यही कि नंबर्स को क्या होता है, सिंपलर बनाना, easier to use during representation और कैलकुलेशन, कि कैलकुलेशन के लिए, रिप्रेजेंटेशन के लिए ईजियर बनाना, आसान बनाना, यही होता है राउंडिंग ऑफ का मतलब। Numbers are rounding off to a particular degree of accuracy. जैसे बोले थे ना अभी 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करिए, मतलब 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक करेक्ट है, उसके बाद का राउंड ऑफ हो गया। तो यही चीज बोला गया है। क्या होता है कि numbers are rounding off to a particular degree of accuracy. लिखिए, नंबर्स are rounding off, ठीक है ना, rounding off to a particular degree of accuracy, to a particular degree of accuracy, ठीक है। तो एग्जाम में आए तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं इस डेफिनेशन को, ठीक है ना, ये लिख सकते हैं कि भाई rounding off means a number is made simpler and easier to use during representation और calculation. Numbers are rounding off to a particular degree of accuracy. Numbers को किसी पर्टिकुलर डिग्री ऑफ एक्यूरेसी तक ही राउंडिंग ऑफ हम लोग करते हैं। अच्छा, एक चीज जरा सुनिए कि जब भी हम लोग राउंड ऑफ करते हैं तो नंबर्स को कट करते हैं या लेफ्ट करते हैं, छोड़ देते हैं। किधर से? तो लेफ्ट साइड से। देखिए यहाँ पे एक नंबर था 3.14159, इस तरीके से आपको 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक मान लीजिए राउंड ऑफ करना, तो 1 2 3 यहाँ तक हो गया। तो इसके बाद इधर वाले को छोड़ा गया, तो वही चीज यहाँ पे हम लिखेंगे, एक नोट करके लिखेंगे बस आपकी जानकारी के लिए। जब भी राउंड ऑफ होता है तो लेफ्ट साइड से नंबर को ड्रॉप कर देते हैं, छोड़ देते हैं, बाकी लिख देते हैं।
ठीक है, तो लिख दीजिए इस नोट को थोड़ा सा, क्या लिखेंगे जरा नोट को देख लीजिए। नोट को हम लोग क्या लिखेंगे, इन क्या है, in rounding off a number during rounding off a number, कि जब नंबर को राउंडिंग ऑफ कर रहे हो तो dropping the digit from left side, dropping the digit, dropping the digit, the dropping the digit from left side, dropping the digit from left side, ये बात आ रहा है। चलिए ठीक है, यहाँ पे देखिए तो ये बात आ गया। अब स्टूडेंट थोड़ा सा हम आपको बताना चाह रहे हैं रूल, रूल क्या होगा जरा देखिए, यहाँ पे लिखिए। अब कि भाई ये जो राउंडिंग ऑफ करते हैं उसका रूल क्या है, तो रूल जरा देखिए, rule for rounding off, rounding off, इसको हम लोग यहाँ पे ऐसे लिखेंगे, देखिए चलिए इसको हटा देते हैं, इसी को यहाँ पे रखते हैं, इन शॉर्ट ऐसे लिख देते हैं, इन शॉर्ट मतलब शॉर्ट में आपको समझा रहे हैं, अब डिटेल में भी इसको लिखेंगे, पहले आप शॉर्ट में समझिए इसको। इन शॉर्ट में क्या मतलब हुआ देखिएगा इसको, ठीक है, एकदम बहुत प्रेम से समझना है, खूब अच्छे से पहले समझना है उसके बाद ही, ठीक है। ठीक, नंबर 1 2, नंबर यहाँ पे 3। चलिए जल्दी से आप लोग नोट कर लीजिए इसको, एकदम नोट बनाइए, एकदम तुरंत बनाइए इसको नोट, ठीक है, इसको जल्दी से नोट करिए भाई, ये रूल तो पता होना चाहिए कि कैसे हम लोग करेंगे राउंडिंग ऑफ। देखिए यहाँ पे हम बात कर रहे हैं nth place और यहाँ पे n plus 1th place, अब क्या मतलब हो रहा है स्टूडेंट, थोड़ा सा एकदम धीरज रखते हुए समझना है, खूब प्रेम से समझेंगे। इसको डिटेल में भी लिखेंगे क्योंकि एग्जाम में आ सकता है कि discuss rule for rounding off of a number, कि राउंडिंग ऑफ करने के लिए जो रूल है उसको डिस्कस करिए। तो आप टेबल बना के वह नहीं कर सकते। हम बस आपको जो अभी रूल समझाए थे, जैसे एक जनरल एग्जाम्पल दे रहे थे कि अगर मान लीजिए कि किसी से कर्ज लिए हैं, अगर 150 से अधिक है तो उधर राउंड ऑफ करेंगे ऊपर की ओर, कम है तो भाई नॉर्मल कर लेंगे ऐसे, है ना। तो देखिए यही सिचुएशन यहाँ पे है, क्या बात है जरा समझिए इसको, इसी एग्जाम्पल से हम लोग समझते हैं। मान लीजिए कि लिखा हुआ है 3.21928। मान लीजिए स्टूडेंट आपको बोल दिया गया कि इसमें आपको 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करना है। कहाँ तक? 3 तक। कहाँ कितना कितना करना हो सकता है? हो सकता है आपको बोल दिया जाए 2 करना हो, 2 सिग्निफिकेंट फिगर तक। तो अगर 2 तक करना होगा मतलब 1, मतलब 1 2 यहाँ तक, ये यहाँ तक करना पड़ेगा, इसके बाद को सब ड्रॉप करने पड़ेंगे। अगर बोलता 3 तक तो 1 2 3 यहाँ तक करना पड़ता, बाकी ड्रॉप करना पड़ता। बोलता 4 तक तो 1 2 3 4 ऐसे। तो मान लीजिए स्टूडेंट थोड़ी देर के लिए कि आपको n तक करना पड़ रहा है, या फिर मान लीजिए 3 तक करना पड़ रहा है, 1 2 3। तो जब आपको 3 तक करना पड़े तो क्या करेंगे, ये हमारा थर्ड प्लेस हो गया। तो हम यही चेक करेंगे, अगर थर्ड हमको 3 प्लेस तक करना पड़ रहा है तो हम ये चेक करेंगे कि 3 के बाद 3 प्लस 1वां टर्म, मतलब अगर n तक करना है तो n के बाद n plus 1वां टर्म क्या है। फिर से सुनिए मेरी बात, अगर आपको 3 तक करना है तो 3 के बाद वाले को देखिए कि वो क्या है। मतलब समझे कि अगर आपको n तक करना है तो n के बाद n plus 1 को देखिए वो कि क्या है, क्या वो 5 से ऊपर है, 6 है या 7 है या 8 है या 9 है, 10 तो होगा नहीं, क्योंकि 10 मतलब फिर एक बढ़ जाता है इधर। तो देखेंगे कि n के बाद n plus 1 term क्या है, 6 7 8 9, इस चारों में से कोई है क्या? अगर मान लीजिए 6 होता या 7 होता या 8 होता या 9 होता, अगर इस सब में से कोई भी होता तो एक इंक्रीज करा देते। किसको करा देते? जस्ट उसके पहले वाले को, कि जहां तक राउंड अप करना उसको इंक्रीज करा कर लिखेंगे। मतलब क्या लिख देते, 3.21 नहीं, क्योंकि 6 से अधिक 5 से अधिक है ना, तो 2.3 3.2 यहाँ वाला भी एक बढ़ जाता है, 2 हो जाता है। तो पहला रूल तो ये, अगर 5 से अधिक रहेगा तो बढ़ जाएगा। लेकिन स्टूडेंट यही चीज मान लीजिए कि ऐसा रहता है हमको, क्या रहता है यहाँ पे, मान लीजिए ऐसा है 3.12953। मान लीजिए आपको यहाँ पे जो राउंड ऑफ करना है वो कितना तक, 1 2 3 4 5, 5 डिजिट तक करना है राउंड ऑफ, 5 सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करना है, कितना भी करने बोल सकता है। तो क्या करेंगे, अगर 5 तक करने बोला तो जस्ट उसके बाद वाले को देखिए क्या है, अगर 5 से ऊपर रहेगा तो इसको इंक्रीज करके लिखेंगे, और अगर 5 से नीचे रहेगा मतलब हो 0 हो या 1 हो या 2 हो या 3 हो या 4, 0 1 2 3 या 4, अगर ये सब रहेगा तो जो का तो लिख देंगे, डिक्रीज कभी नहीं होता है वैल्यू। क्लियर? क्या कभी ऐसा होगा कि 120 रुपए है तो आप 100 रुपए लीजिएगा? नहीं, कम 50 से कम है तो भाई उतने लेंगे।
ठीक, इसको आप ऐसे समझ लीजिए कि मान लीजिए कि आप ऐसे कोई दूध बेचने वाला है, या हम मान लीजिए दूध बेच रहे हैं, तो मेरा 180 रुपये हुआ तो हम क्या बोलेंगे, अरे राउंड अप करके 200 दे दीजिए, बाद में हिसाब हो जाएगा। अगर मान लीजिए 120 रुपये हुआ तो हम क्या 100 रुपये लेंगे? नहीं। तो अगर वही बात है कि यहाँ पे 0 1 2 3 4 5 से लोअर रहे तो कुछ चेंज नहीं करेंगे, एज it is उतार देंगे। मतलब देखिए 1 2 3 4 5, इसके बाद क्या था, 5 के बाद वाला क्या था, इसी में था 5 से कम वैल्यू था, मतलब ये लिख देंगे 3.1295, डायरेक्ट ऐसे लिखा जाएगा। अरे बस समझ में, 5 से अधिक तो बढ़ा के लिखेंगे, 5 से कम तो कैसे लिखेंगे, 5 से अधिक हो तो बढ़ा के, 5 से कम हो तो वही। और अगर एग्जैक्ट 5 हो गया तब, हाँ अगर एग्जैक्ट 5 हो गया तब, लॉजिक समझना है, बहुत डिटेल में भी लिखेंगे उसको, समझ रहे हैं बात। राउंडिंग ऑफ में कि जहां तक करना करो, उसके बाद बोला 5 से अधिक रहा तो बढ़ा के लिखेंगे, 5 से कम रहा तो वही लिख देंगे, बाकी सबको ड्रॉप कर देंगे। और अगर 5 ही रह गया, मतलब बाद वाला जैसे मान लीजिए 3.125 ऐसा रह गया, अगर मान लीजिए ऐसा रह गया, कौन सा रूल है जी, 5 वाला ही है। <coughs> चलिए ऐसे एक एग्जाम्पल है। मान लीजिए जैसे हमको 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड अप करना है, कितना तक, 3 तक, तो काउंट करिए इसको, काउंट करिए 1 2 3, 3 तक करना है, तो हम उठा के ले आए 3 तक, तो मतलब ये मरा है। अब इसके जस्ट बाद देखिए, बाद वाला क्या है, 5 से ज्यादा रहता तो बढ़ा के लिख देते इसको, इसको बढ़ा के लिख देते, 5 से कम रहता तो यही पूरा लिखा जाता, 3.12 लिखा जाता। लेकिन यहाँ तो एग्जैक्ट 5 ही है भाई, n+1 place पे कौन है, बाद वाले प्लेस पे कौन है, 5 है। तो इस केस में क्या करेंगे, इस केस में अगर इसके बाद वाला 5 है ना, एग्जैक्ट 5 है, तो जस्ट उसके पहले देखिए कौन है, इवन है कि ऑड है। तो जस्ट भाई यहाँ पे हमको जहाँ पे चाहिए n+1 term पे 5 है, जस्ट इसके पहले देखिए इवन है कि ऑड है, इवन है ना तो अनचेंज, इवन है तो अनचेंज, मतलब इवन यहाँ पे आ गया ना, इवन जिसके जस्ट पहले इवन आ गया, मतलब 3.12 ही लिखा जाएगा। लेकिन अगर यही चीज मान लीजिए यहाँ पे 2 ना होकर के मान लीजिए 1 रहता, इससे जस्ट 5 है, 5 के जस्ट पहले अगर ऑड रहता तो इंक्रीज कर देते 3.1, ये इंक्रीज होकर 2 हो जाता। तो बस यही 3 रूल है जी, बस सिर्फ यही 3 रूल है। कौन कौन 3 रूल है कि अगर 5 से बड़ा रहा nth plus 1वां वैल्यू, nth plus 1वां वैल्यू अगर 5 से बड़ा रहा तो इंक्रीज, 5 से छोटा रहा तो डिक्रीज। अगर 5 रहा तो तुरंत nवा पे देखिए कि इवन है कि ऑड, इवन रहेगा तो अनचेंज, ऑड रहेगा तो एक बढ़ाएंगे, घटाने का कभी सवाल नहीं आता है। आ रहा बात समझ में? तो आइए इस डेटा को भर देते हैं, इस टेबल को भर देते हैं। क्या बोला गया था कि अगर 0 रहे, 1 रहे, 2 रहे, 3 रहे, 4 रहे, मतलब क्या 5 से अगर छोटा रहे तो क्या बोलते हैं इसको, अगर 5 से छोटा रहे तो क्या करेंगे, अनचेंज, एनवा प्लेस पर अनचेंज्ड, ठीक। अगर मान लीजिए 5 से अधिक 6 7 8 रहे तो क्या करेंगे, इंक्रीज बाय 1।
increased by 1, एक का बढ़ोतरी कर देंगे। अच्छा, अब बात आ रहा है कि अगर यहाँ पे n plus 1 हो, मतलब बाद वाले प्लेस पर अगर 5 ही हो जाए, क्या हो जाए, 5 ही हो जाए, तब क्या होगा? तो n plus 1 पे देखेंगे 5 हो गया तो जस्ट उसके पहले देखना पड़ेगा हमको। क्या बोलेंगे कि unchange if nth place is even। ठीक, इसमें ही अभी एक और कहानी बचा हुआ है, अभी ये खत्म नहीं हुआ है। इसको बंटवारा जो है ना अलग कलर से करते हैं, ये दोनों सेम ही है। अगर फिर मान लीजिए 5 रहा तो बोलेंगे increase by 1, increase by 1 if nth place is odd, nth place is odd। तो क्या ये टेबल जो है सारे बच्चों को समझ में आ गया? एक बार हमको कमेंट करके बता दीजिए। तो यही हम यहाँ पे लिखे हैं कि round rule for rounding off, कि राउंड ऑफ करने के लिए रूल है। क्लियर? तो बहुत ध्यान रखना है। लेकिन अब एग्जाम में ये भी आ जाता है, पता है, कि discuss rule for rounding off a number, तो उस समय टेबल बनाने से काम नहीं चलेगा। तो जो अभी हम लोग समझे उसको डिटेल में थोड़ा सा लिख देते हैं। क्लियर हुआ यहाँ तक? कमेंट करके बताइए एक बार, आगे बढ़ेंगे फिर। चलिए बताइए जल्दी से। एक क्वेश्चन लिखिए, discuss rule for rounding off a number. ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, क्योंकि हम बताए थे कि फर्स्ट चैप्टर जो थोड़ा सा थ्योरी बेस्ड, डेफिनेशन बेस्ड है, तो इसीलिए पहला चैप्टर को भी खूब अच्छे से पढ़ना है, ऐसा ना कि यहाँ से क्वेश्चन छूट जाए। इसके बाद तो सब न्यूमेरिकल है भाई, सारे खाली सॉल्व करना है। यहाँ पे देखिए रूल क्या, डिस्कस, क्या question, discuss rule for rounding off a number. Number को राउंड ऑफ करने के लिए रूल को डिस्कस करिए। चलिए तो हम क्या लिखेंगे, the number round off according to the following rule. इसका आंसर लिखिए या आंसर ही लिखिए, ज़्यादा बेहतर होगा। क्या लिखेंगे हम लोग, the number rounded off according to the following rule. The number rounded off According to the following rule, कौन सा रूल है जी? तो सबसे पहला रूल, रूल नंबर 1 क्या लिखेंगे यहाँ पे, रूल 1, तीन रूल है टोटल। रूल नंबर 1 क्या बोलता है, if the digit to be dropped is less than 5। आप एक बात समझिए कि अगर मान लीजिए हमको 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड अप करना है तो 3.11 यहाँ तक राउंड 3 हो गया, 1 2 3, ये इससे हमको ड्रॉप करना है। तो फर्स्ट का ड्रॉपिंग फर्स्ट लेटर कौन है, 5, 5 से ड्रॉप होना शुरू होगा। इसी को बोलते हैं कि टू बी ड्रॉप, किसी को ड्रॉप कर रहा है अगर 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड अप करेंगे इसमें तब। यही बोला गया है कि if the digit to be dropped is less than 5, if the digit to be dropped is less than 5, is less than, यहाँ पे THAN less than 5, ठीक है, then preceding digit left unchanged, then preceding digit left unchanged। बात समझ में आ रहा है? अभी जो हम समझाए हैं कि अगर n+1वां प्लेस पर, मतलब जहां से ड्रॉप होना शुरू होगा, अगर वहां पे 5 से छोटा वैल्यू हो तो उसके जस्ट पहले वाला जो होगा अनचेंज रहेगा। यहाँ पे भी छोटा इस टेबल पे समझिए, 0 अगर 5 से छोटा है तो अनचेंज रहता है nवा प्लेस, वही लिखा है हमने रूल में 1 में। If the digit to be dropped is less than 5, कि डिजिट जो ड्रॉप होगा 5 से छोटा है तो then preceding digit left unchange. Example भी लिख सकते हैं यहाँ पे, बट डायरेक्ट भी रहने दीजिए, या एक एग्जाम्पल भी साथ साथ चलिए हम दे देते हैं। एग्जाम्पल नंबर यहाँ पे एग्जाम्पल ले लेते हैं। क्या है क्वेश्चन, आपको भी लिखना राउंड अप the number, आप लोग भी लिखिएगा राउंड ऑफ the number. कौन सा नंबर है, 2.7251 to 4 significant figure, 4 significant figure, significant figure. तो हम तुरंत यहाँ पे क्या लिखेंगे, हेयर 2.71, देखिए 1 2 3 4, ये 4 सिग्निफिकेंट फिगर डिजिट यहाँ तक हो गया। उसके बाद क्या है, 1 है, मतलब जो ड्रॉप होना है वो 1 है, या जो इसके बाद भी अगर रहता है, मान लीजिए 1 है, 2 भी रहता है यहाँ पे, तो जो ड्रॉप होगा वो तो यहीं से ड्रॉप होना शुरू होगा। तो ड्रॉप होने वाला जो डिजिट है वो 1 से स्टार्ट है, तो 1 है मीन्स, तो क्या है 5 से छोटा है, मतलब ये एज it is रह जाएगा, नो चेंज, मतलब रिमेन अनचेंज। तो क्या लिखेंगे इसको, तो 2.71, सॉरी 71 नहीं है, 2.7251, 2.725। देखिए 1 2 3 हो गया ना, 1 पे था, यहाँ पे पांचवा था ये, जो कि 5 से कम है, तो हमारा 4 सिग्निफिकेंट फिगर तो करना था, तो 1 2 3 4, उसके बाद वाला देखिए 1, इसलिए ये ऐसा रहा हेयर। तो हम यहाँ पे यही लिखेंगे, क्या लिखेंगे, यही इसका आंसर हो गया। तो हम ये ऐसे नहीं लिखेंगे, हम यहाँ पे एक लाइन लिखेंगे ऐसे कि हेयर ये जो है बिकम्स, ये क्या बन गया कि हेयर कि this becomes, ये क्या बन जाएगा, बिकम्स 2.725, ये बन जाएगा राउंड ऑफ करके। ये हो गया रूल 1। अब सेम यही चीज स्टूडेंट रूल 2, रूल नंबर 2 क्या बोलता है कि अगर 5 से ज्यादा रहेगा तो भाई वही चीज है, तो हम यही चीज इसी को कॉपी करके लिख देते हैं कि if the digit to be dropped is greater than 5, पिछले बार हम लेस देन 5 था, इस बार हम क्या ले लेते हैं ग्रेटर देन 5, तो इसको लेस को काट देते हैं और यहाँ पे अनचेंज, लेफ्ट अनचेंज को क्या इंक्रीज बाय 1 होगा, is greater than 5, अगर 5 से ज्यादा हो जो ड्रॉप होने वाला, अगर वो 5 से ज्यादा हो then preceding digit increase by 1, increased by 1। Example भी आप साथ में एक दे सकते हैं। ये एग्जाम्पल हम इसलिए बोल रहे हैं, देखिए इसी को अगर हम बात कर लें, इसी को ले लेते हैं हम यहाँ पे, इसमें कुछ चेंज कर देते हैं। मान लीजिए कि round up the numbers this कहाँ तक, टू 4 सिग्निफिकेंट फिगर नहीं, टू, इसमें कुछ चेंज करना पड़ेगा हमको, 3.12519, 1 2 3 4 5 तक, 5 सिग्निफिकेंट फिगर तक। तो हम तुरंत क्या लिख सकते हैं कि हेयर, जल्दी से आप लोग नोट डाउन करिए, 3.12519 बिकम्स कितना तक करना है, 5 सिग्निफिकेंट, तो 1 2 3 4 5, और 5 के बाद जो है वो 9 है, 5 से अधिक है, तो क्या होगा इंक्रीज होगा, तो 3.125, यहाँ पे 1 9 के 2 हो जाएगा, तो 3.125 1 9 के 2 हो जाएगा। यही हो गया आंसर। चलिए बताइए अब यहाँ तक किसी को समझ कोई दिक्कत है समझने में यहाँ तक? चलिए यहाँ तक किन्हीं को समझने में कोई भी दिक्कत है? रूल 1 रूल 2 एग्जाम में स्टूडेंट डायरेक्ट हम ये जो अगर क्वेश्चन बोले कि भाई अनचेंज मतलब राउंडिंग ऑफ करें तो रूल तो समझ ही गए थे हम लोग, पर एग्जाम में अगर डिटेल डिस्कशन करने आ जाएगा तो ये टेबल नहीं बनाना है। टेबल बना दीजिएगा, पहले इसको पूरा लिख लीजिएगा कि रूल 1 ऐसा हो गया, रूल 1 के एग्जाम्पल भी लिख दिए, रूल 2 हो गया, फिर एग्जाम्पल भी लिख दिए। अब रूल 3 फटाक से लिख देते हैं, ठीक है ना, क्योंकि एग्जाम में आ सकता है ऐसे क्वेश्चन डिस्कस करने के लिए।
चलिए ठीक है जी, आइए अगला क्वेश्चन की ओर लिख देते हैं। अच्छा, पहले आप लोग नोट डाउन करिए भाई, नोट डाउन करिए पहले, सबसे इंपॉर्टेंट नोट डाउन करिए हम। चलिए नोट हो गया। अब जल्दी से रूल नंबर हम लोग 3 लिख देते हैं फास्ट। रूल नंबर 3 क्या बोलता है, if the digit to be dropped is 5। Now rule number 3, if the digit, क्या बोल रहा है देखिए, if the digit to be dropped is 5, if the digit to be dropped, मतलब समझे टू बी का मतलब जो ड्रॉप्ड होने वाला है, if the digit to be dropped is exactly 5, मतलब वो ना तो 5 से ज़्यादा है, 5 से ज़्यादा होता तो पीछे लोग बढ़ा देते हैं, 5 से कम होता तो वही रहने देते हैं। एग्जैक्टली 5 है अगर हो जाए एग्जैक्टली 5, तो उस केस में क्या करेंगे, अगर एग्जैक्टली वो 5 हो जाए, exactly 5, then the preceding digit increase, then the preceding digit is increase by 1 if the preceding digit is, if the preceding का मतलब उससे जस्ट पहले वाला preceding digit, if the preceding digit is क्या odd, कि odd के केस में पीछे वाला एक बढ़ जाता है। आप यहाँ पे डायग्राम भी देख लीजिए जी, क्या होता है, अगर यहाँ पे 5 है, n+1 जहाँ से ड्रॉप होना है वहाँ अगर 5 है तो उसके जस्ट पहले क्या होगा, अनचेंज होगा यदि इवन रहा वो तब, n plus 10 even रहा तो अनचेंज, ऑड रहेगा तो बढ़ेगा। तो वही हमने लिखा है, if the digit to be dropped is exactly 5 then the preceding digit is increase by 1 if the preceding digit is क्या ऑड, ऑड रहेगा तो इंक्रीज होगा, and preceding digit is unchange, and preceding digit is unchanged, is unchanged if it is अरे भाई ये क्या मेरे मोबाइल में चलने लगा अपने अपने, हमको पता नहीं चल रहा है।
अरे यार पता नहीं क्या चल रहा है। ठीक है, तो उम्मीद है कि रूल 3 भी समझ गए होंगे। एग्जाम्पल भी कर लेते हैं साथ साथ, एग्जाम्पल चलिए जल्दी से कर लेते हैं। क्या है, round up the digit, round up the number, sorry number 1 example, round off the number, round up the number कौन सा नंबर है, तो 7.235, ठीक है, 2 3 सिग्निफिकेंट डिजिट, 2 3 सिग्निफिकेंट। इसका आंसर क्या होगा बताइए, 3 सिग्निफिकेंट डिजिट, इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। हम क्या डायरेक्ट लिख सकते हैं स्टूडेंट कि यहाँ पे जो है 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक करना था, 1 2 3 यहाँ तक हो रहा है, तो 3 के बाद देखिए भाई क्या है, उसके बाद 5 है, तो 5 है तो 5 वाले में क्या होता है, इनकी जो कि अनचेंज रहेगा, तो उसके जस्ट पहले देखना होगा, पहले क्या है, ऑड है, ऑड है मतलब एक बढ़ेगा। देखिए यहाँ तक है तो ड्रॉप कहाँ से हो रहा है, 5 से ड्रॉप हो रहा है, तो 5 से जस्ट पहले देखेंगे कि 3 है, इवन है कि ऑड है, तो भाई क्या है, ऑड है मतलब बढ़ेगा, तो मतलब क्या होगा यार 7.235 क्या होगा बिकम्स, ये क्या बन जाएगा 3 सिग्निफिकेंट राउंड ऑफ करके 7.24, 7.24 हो जाएगा। ठीक है, अब सेम एक एग्जांपल और ले लेते हैं, round up the number, round up the number, number क्या है इसको हटा देते हैं, क्या नंबर है, round up the number 2.5225, 2.5225 to 4, 4 significant digit. इसका आंसर क्या होगा बताइए, इसका हम लिखना चाहते हैं, इसका हम आप ही लोग से पूछना चाहते हैं इसका आंसर। Here ये जो नंबर है भाई, ये जो नंबर है वो क्या बनेगा, 4 सिग्निफिकेंट डिजिट तक अगर राउंड ऑफ करेंगे तो आप ही लोग कमेंट करके बताइए, हम नहीं बताएंगे इसका आंसर। इसका आंसर बताइए, इसका आंसर सब लोग बताइए। Very good. देखिएगा हेयर, अब हमको कहाँ तक करना है, 4 तक, 1 2 3 4, 4, उसके बाद क्या जो ड्रॉप होना है वो कितना है, 5 है, 5 से अधिक रहता है तो बढ़ाते हैं, कम रहता है तो अनचेंज रखते हैं, लेकिन ड्रॉप करने वाला 5 है, इसका मतलब क्या करेंगे, उसके जस्ट पहले देखिए इवन है कि ऑड, तो क्या है हमारे पास इवन है, मतलब अनचेंज रहेगा, तो this becomes, ये क्या बन जाएगा, ये क्या बनेगा 2.522, 2.522। चलिए अब सारे बच्चों का आंसर भी सही है। तो स्टूडेंट यही था राउंडिंग ऑफ क्या होता है नंबर का। फिर हमने शॉर्ट में रूल देख लिया, समझ लिया, फिर हमने डिटेल डिस्कशन कर लिया। अब बारी है क्या क्वेश्चन करने का। अब जो बारी है जी क्वेश्चन करने का, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे जो एग्जाम में पूछा गया है। अब चलिए एग्जाम वाले क्वेश्चन जो हम लोग अब करना शुरू करते हैं। देखिए taking pi is equal to, question है देखिए, pi equal to 3.1415 1415 1415 9265 9265 9265 35। मतलब पाई का वैल्यू आप इतना लीजिए कि taking pi equal to this, क्या करना है अब राउंड ऑफ पाई टू, अब इस पाई का वैल्यू को राउंड ऑफ करिए, राउंड ऑफ पाई, पाई को राउंड ऑफ करिए टू कितना तक, round off pi to 3 4 5 and 6 digit, 2 3 3 word में लिख रहा है 3 4 5 एंड 6, एंड ऐसे ही क्वेश्चन पूछा गया एंड 6 सिग्निफिकेंट फिगर, या फिर सीधा फिगर दे देगा 6 फिगर, फिगर दे देगा या डिजिट दे देगा या सिग्निफिकेंट डिजिट लिखेगा, सिग्निफिकेंट फिगर लिखेगा, बात एक ही है, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना है सिर्फ फिगर भी मिल सकता है या सिर्फ डिजिट भी मिल सकता है या सिग्निफिकेंट फिगर या सिग्निफिकेंट डिजिट पूरा लिखा हुआ मिलेगा। तो हर एक तरीके के लिए रेडी रहना है, क्वेश्चन में आएगा। और ध्यान दीजिएगा यूट्यूब का जो शॉर्टकट वाला कॉन्सेप्ट नहीं कि 5 से ज़्यादा हुआ तो बढ़ा देंगे, 5 से कम हुआ तो घटा देंगे, जो हम बता रहे हैं वो ऑथेंटिक है, बहुत सारे बुक को फॉलो करने के बाद ही बताया जाता है आपको यहाँ पे। तो खूब अच्छे से इसको समझना है, ऐसा नहीं कि यूट्यूब के शॉर्ट्स वगैरह में देख करके 5 से ज़्यादा हो तो बढ़ा देंगे, 5 से कम हो तो घटा देंगे, ऐसा नहीं करना है। चलिए इसका आंसर सॉल्यूशन लिखते हैं इसका हम लोग। सॉल्यूशन देखिए, सबसे पहले तो भाई हमारे पास है क्या, we have, हमारे पास पाई का वैल्यू इतना बड़ा सा है, क्वेश्चन में ही सब दिया हुआ है, हमको इसी को राउंड ऑफ करना है। अभी जब आप हम लोग देखेंगे ना क्वेश्चन करेंगे तो वहां पे देखिए कैसे यूज होगा ये सारे टॉपिक्स, और एग्जाम में सीधा क्वेश्चन भी आएगा। शॉर्ट क्वेश्चन में तो एकदम 110% लिख के दे देते हैं कि भाई क्वेश्चन आएगा ही आएगा, यहाँ से राउंड ऑफ करने वाले टॉपिक से। हमारे पास ये बोला गया है कि we have this, अब क्या करना है, इसी को हम क्या करना है 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंड ऑफ करना है, 4 तक, 5 तक, 6 तक, कैसे करेंगे। तो देखिए सबसे पहले कहेंगे तो लिखेंगे 10। हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि जो पाई इक्वल टू क्या होगा कि पाई is equal to, पहले 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक करिए, क्या होगा 1 2 3, यहीं तक हो गया 3, इसके बाद ड्रॉप करने वाला 1 है, 1 वाला है ना ड्रॉप करने वाला, तो 1 क्या 5 से छोटा मतलब 1 चेंज रहेगा, तो 3.14। तो इसीलिए आप लोग पाई का बहुत जगह वैल्यू 3.14 भी यूज करते हैं। ये क्या बोला गया है, ये बोला गया है अप्रोक्सीमेटेड ये अप्रोक्सीमेट किया गया या अप्रोक्सीमेटेड टू कहाँ तक, 3 सिग्निफिकेंट डिजिट, 3 सिग्निफिकेंट डिजिट, कि 3 सिग्निफिकेंट डिजिट तक किया गया है ये। अब इसी तरीके से पाई इक्वल टू अगर 4 तक करेंगे तो 1 2 3 4, 4 तक कर दिए, उसके बाद पांचवा जो ड्रॉप करना है वो 5 है, तो 5 जैसे ही रहता है तो इवन ऑड की कहानी आ जाता है, तो 5 जैसे ही है तो 5 के जस्ट पहले क्या है, ऑड है, 1 is odd number, तो जैसे ऑड है मतलब क्या इंक्रीज हो जाएगा, तो 3.142 हो जाएगा, 3.142 हो जाएगा। ये क्या बोला गया है, approximated to 4 significant digit, approximated to 4 significant digit. अच्छा, अब पाई is equal to 5 वाला कर लेते हैं, 1 2 3 4 5, उसके बाद 9 है, 5 से ज़्यादा तो 1 बढ़ा देंगे, 5 की जगह 6 हो जाएगा, 3.1416, 3.1416, ये क्या हुआ, approximated to 5 significant digit, approximated to 5 significant digit. अच्छा, एंड अब अंतिम में जो होगा पाई का वैल्यू 6 सिग्निफिकेंट डिजिट तक क्या होगा वो आप लोग आंसर करके बताइए जल्दी से। चलिए वेरी गुड, संगीता का आ भी गया आंसर, तबरेज, सुबोजीत, चलिए बहुत अच्छा, सोनाली। चलिए अब यहाँ पे जो है आंसर करिए, जब हम 6 सिग्निफिकेंट डिजिट तक राउंड अप करेंगे तो क्या होगा बताना है आप लोग को। 3.11416, देखिए क्या लिख रहा है, 3.1416 ये लिख के भाई भेज रहे हैं, 3.1416 क्या है वो सिग्निफिकेंट हुआ, 1 2 3 4 5, बुद्धि नहीं है, आपसे बोला गया 6 सिग्निफिकेंट डिजिट, यहाँ पे 3 4 5 तक कर दिए, 6 पूछा गया तो आप यहाँ पांचवा बता रहे हैं। पूजा का सबसे पहले आ रहा है, रंगलाल रवानी, संगीता का भी आया है, वेरी गुड जी, बहुत अच्छा। चलिए बहुत अच्छा, कैसे करेंगे जरा देखिए ना, यहाँ पे आप लोग ही देखिए 1 2 3 4 5 6 यहाँ तक हो गया 6, उसके बाद जो n+1 term है वो 5 से कम है, 5 से कम होता है तो अनचेंज रह जाता है, मतलब 3.14159 तक रह जाएगा। तो कैसे लिखेंगे, 3.14 क्या 5 से जो रहेगा 3.14159, 3.14159 हो गया ना 6 अप्रोक्सीमेटेड। चेक कर लीजिएगा आप लोग डिजिट 6। क्या ये बात सबको समझ में आ गया? ठीक है जी, चलिए जल्दी से बढ़ जाते हैं आगे। ठीक, अब बढ़ते हैं आगे। उम्मीद है कि जो है राउंड अप करना कैसे होता है वो आप समझ पा रहे होंगे। आइए एक क्वेश्चन जो है छोटा सा क्वेश्चन हम लोग और करते हैं, उसके बाद हम लोग कुछ होमवर्क देंगे, फिर क्लास ऑफ होगा। पर अभी थोड़ा सा एक क्वेश्चन और करते हैं और ये क्वेश्चन हम चाहेंगे आप लोग ही बताइए। क्वेश्चन देखिए, राउंड ऑफ, ठीक है, क्या बोला है कि round off the following numbers to 4 significant figure, round off the following number, the following number, the following number, round off the following number to 4 significant figure, to 4 significant figure. Number 1 क्या है, नंबर क्या है फर्स्ट में, 38.63243, 38.632 63243, 91.87, sorry 91.8773। Number 4 क्या है, 21.6448, 21.64489। और नंबर 4 क्या है अंतिम में, जरा इसको भी लिख लीजिए, 87.495, 87.495। अब देखिए ना इसमें क्या ही है भाई, 4 सिग्निफिकेंट फिगर तक हमको राउंड ऑफ करना है। तो इसका जब हम आंसर करने जाएंगे तो नंबर 1 क्या बोला गया है, यहाँ पे अगर हम इसको लिखेंगे 4 सिग्निफिकेंट फिगर तक तो क्या होगा, हम क्या लिख पाएंगे कि this becomes direct number 1 का आंसर कि हमको 4 सिग्निफिकेंट फिगर तक करना है, तो 1 2 3 4, कहाँ तक 4 हो रहा है, तो यहाँ तक 1 2 3 4 यहीं तक 4 हो रहा है। तो उसके बाद देखिए 2 है, मतलब 5 से कम है तो अनचेंज रहेगा, 38.63 रहेगा, 38.63 ही रह जाएगा, यही रह जाएगा। नंबर 2 जरा देखिए, कुछ है ही नहीं ऐसे क्वेश्चन में, पर फिर भी एक बार देख लीजिए, एग्जाम में आता है ये सब क्वेश्चन। 91.8773 ये क्या बन जाएगा, क्या बनेगा ये, 4 तक करना, 1 2 3 4, उसके बाद क्या है ड्रॉप करने वाला 7 है, मतलब 5 से अधिक है, तो 5 से अधिक होगा तो क्या होता है, उसके जस्ट पहले एक इंक्रीज होता है, तो 1 2 3 4 यहाँ तक था ना, मतलब 7 की जगह पे अब 8 होगा, तो 91.88 हो जाएगा, 91.8, 7 की जगह पे अब 8 हो गया, बढ़ गया। नंबर 3 21.64, इसके बाद कुछ नया चीज़ बताएंगे आपको, 489, ये क्या बन जाएगा, 1 2 3 4, यहाँ पे 4 5 से का मतलब अनचेंज रहेगा, तो 21.64 ही रह जाएगा। क्या ही बताना है इसमें, बताइए। नंबर 4 भी लिख ही लीजिए, चलिए ये आप लोग बता दीजिए, 87.495, 495, इसका आंसर बता दीजिए आप लोग, इसका आंसर आप लोग बताइए, इसका आंसर जो है स्टूडेंट आप लोग बताइएगा, जल्दी से बता दीजिए। चलिए इसका जो आंसर है सारे बच्चे आप लोग बताएंगे, आप लोग ही मिलकर बताएंगे। चलिए आते हैं आगे।
अच्छा, यहाँ पे जो हम शुरुआत में क्लास के शुरुआत में क्वेश्चन बताए थे वहाँ पे ये डेसिमल हम नहीं रखे थे, ठीक ना। यहाँ पे 1 था सिर्फ, ये 1 था, 1 पॉइंट नहीं था। थोड़ा सा शायद हम मिस्टेक से अभी हमको ध्यान गया कि वहाँ पे पॉइंट भी दे दिए थे। अगर पॉइंट दे देते तब तो फिर 8 हो जाता, रूल याद कर लीजिएगा पिछले क्लास का, है ना। अगर हम पॉइंट दे देंगे यहाँ पे तो 8 हो जाता है। तो उम्मीद है थोड़ा सा आप लोग समझ रहे होंगे, मतलब इसका अगर पॉइंट को मान के चले तब तो सब लोग गलत बताए थे, देख लीजिएगा आप लोग इसको। फिलहाल ये जहाँ पे अभी हम लोग हैं, तो यहाँ पे क्या है भाई, 1 2 3 4, यहाँ तक 4 पहुंचे। 4 पहुंचने के बाद जैसे आगे बढ़े देख रहे हैं 5 है, तो 5 जैसे ही 5 हो तो उसके जस्ट पहले इवन की ऑड, तो ऑड मतलब इंक्रीज होगा। तो जैसे ही इंक्रीज होगा तो 9 को इंक्रीज क्या लिखिएगा, 10 लिखिएगा, 10 तो होगा नहीं, तो जैसे ही 10 होगा मतलब तुरंत इसको 1 बढ़ा देगा, तो 4 से 5 हो जाएगा। और आगे क्या होगा, 10 का 0 रहेगा वहां पे, तो 87.50 क्या हो जाएगा, 87.50। तो ऐसे भी समझना है, 87.50 क्लियर। हाँ, डेसिमल नहीं था, ठीक ना, अभी हमको अचानक दिखा तो डेसिमल आया, समझ में आया। डेसिमल वाले में क्या होता है कि फर्स्ट नॉन जीरो से सबको काउंट कर देते हैं, और जो नॉन डेसिमल होता है उसमें क्या होता है, नॉन डेसिमल में फर्स्ट नॉन जीरो से लास्ट नॉन जीरो तक काउंट करते हैं। चलिए एक मिनट, कॉल आ रहा है। हाँ हेलो, हाँ अच्छा अच्छा अच्छा, हम भेज देते हैं टिकट, ठीक ठीक। चलिए जी आगे बढ़ा देते हैं हम, ये तो कंप्लीट हो गया ना। अगला कुछ होमवर्क, अच्छा हम एक क्वेश्चन करवाते हैं फिर होमवर्क देंगे। एक क्वेश्चन, ऐसा क्वेश्चन तो आता है नहीं, लेकिन फिर भी अगर आ गया तो एनडीए में ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था, round off the number, round off the number, round off the number, कौन सा नंबर है, 5317 to nearest 10, nearest 10, nearest 100 and nearest 1000 and nearest 1000। देखिए ये बड़ा आसान क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन आया तो अभी तक आप लोग में नहीं है, लेकिन फिर भी अगर पूछ दे तब क्या करेंगे आप लोग। देखिए अपने पास क्या है भाई, 5317 becomes आपसे क्या बोला गया है, इस नंबर को नियरेस्ट 10 के पास लीजिए, सिग्निफिकेंट फिगर नहीं बोल रहा है इस बार, बोल रहा है नियरेस्ट 10। तो देखिए 10 किसको बोलते हैं जी, 10 किसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं। देखिए 1 और 10, मतलब सिर्फ हमको यहाँ पे राउंड ऑफ करना है। क्या करना है, यहाँ पे राउंड ऑफ करना है। कैसे राउंड ऑफ होगा उसके बाद देखिए 5 से अधिक है ना, तो एक बढ़ा दीजिए। एक किसको बढ़ाइएगा, यहाँ पे बढ़ाइएगा तो एक से क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा, तो मतलब 2 और ये 17 सिर्फ हमको टेंस में चाहिए, तो 27 नहीं कर देंगे। 17 से आप ऐसे इसको समझिए कि भाई यहाँ पे जो चीज है वो क्या है, 5317, 5317, 17। तो इस 17 को, यही ना अपना टेंस है, 17 है, तो 17 को राउंड ऑफ करिएगा तो क्या 10 बना दीजिएगा, नहीं 20 बनेगा, ऊपर जाएगा ये, तो क्या बनेगा ये 20 बन जाता। तो this becomes क्या, this becomes 5320 बन जाता। कब, यहाँ पे लिखेंगे नियरेस्ट 10, ये हो गया। फिर उसके बाद यही चीज लिखेंगे, यही चीज बिकम्स क्या, अब जब हम इसको 100 पे लेके जाएंगे फिर 1000 पे लेके जाएंगे, तो अगर 100 पे ले जाएंगे तो 317 है, तो ऐसे सोचिए 317 को आप क्या करेंगे, 400 तो नहीं बना सकते हैं, तो इसको हम डायरेक्ट लिखेंगे कि 5300, ठीक है। हम इसके टेंस में, सॉरी इसके 100 में हम कमी नहीं किए हैं, ऐसे नहीं कि 300 से 200 कर दिए, जो 300 था वही है, अभी भी वही है, बस हमको नियरेस्ट 100 चाहिए था तो इसीलिए 3 का 3 ही रह गया, 300, ठीक। तो क्या हो गया, ये नियरेस्ट 100 हो गया, ये नियरेस्ट 100। अब यही चीज अब 1000, तो 5300, 5300 को 6000 तो कर नहीं देंगे, 5000 रहेगा, तो क्या होगा ये 5000 नियरेस्ट 1000। हालांकि ऐसा क्वेश्चन आता नहीं है, पर फिर भी थोड़ा सा जानकारी के लिए बस बता दिए, ठीक। अब चलिए कुछ होमवर्क देते हैं आप लोग के लिए। राउंड अप the number क्या है जी, round up the numbers to 4 significant digit, to significant digit, 4 significant digit तक राउंड ऑफ करिए। नंबर 1 क्वेश्चन क्या है, 39.6314, 39.6314। सेकंड क्वेश्चन क्या है, 293, 293.281, 281।
67.475। नंबर 4 क्या है, 5.499, 5.4995। बस ये एक और क्वेश्चन देते हैं, पांचवा क्वेश्चन 89.9728। ये आपका होमवर्क हो गया। देखिए होमवर्क देने का उद्देश्य यही है, क्योंकि हम अभी पढ़ाए हैं तो हमको तो पता ही है कि भाई सबको समझ में आया है तभी ना क्लास ऑफ हो रहा है। अगर नहीं समझ में आया होता तो सबको फिर से वापस से समझा रहे होते हम। तो ये बात तो पक्का है कि सबको समझ में आ गया है, और नहीं आया तो अभी पूछिए। ठीक है जी, सबको समझ में आ गया, ये श्योर है हम। और अगर कोई डाउट है तो पूछ लीजिए, और अगर आप समझ में आ गया तो श्योर है कि ये सब आप बना ही लीजिएगा। तो अब यहाँ पे दो तरीके के स्टूडेंट होते हैं, एक होते हैं थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंस वाले, अरे हाँ बन जाएगा छोड़ दो। एक होते हैं थोड़ा लगन वाले, कॉन्टिन्यूसली एकदम जो लगे रहते हैं, और जो खूब अच्छा जीवन में करेंगे वही लोग करेंगे जो खूब हमेशा एकदम कंसिस्टेंसी के साथ लगे हुए हैं। तो हम इसका ये होमवर्क देने का उद्देश्य ये भी है कि हम ये देखें कि भाई आप लोग का कैसा कॉपी में किस हिसाब से लिख रहे हैं, कितना साफ साफ सुंदर सुंदर लिख रहे हैं, है ना, कितना आप टाइम दे रहे हैं। तो ये उद्देश्य होता है चेक करने का। और आप लिख भी रहे हैं कि नहीं ये भी चेक करने का होता है, आप मेरा बात मान रहे हैं कि नहीं ये भी, और सबसे लास्ट कि आपको समझ आया कि नहीं ये भी। तो होमवर्क है प्रॉपर वे में। टेलीग्राम ग्रुप जो आपका डिस्कशन ग्रुप बना हुआ है, जो अभी जितने बच्चे प्रेजेंट हैं शेयर करिएगा वहाँ पे। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, और आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिए Dhanbad Maths Academy के बारे में कि bsc mathematics का क्लासेस हो रहा है, ज्वाइन कर सकते हैं Minimum fee में। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कल।